धैर्य के साथ परिश्रम करते रहिए, सफलता यकीनन मिलेगी। नमस्कार, जय हिंद साथियों। Reet एग्जाम 2021 हेतु जो अपनी मैराथन सीरीज चल रही है उसमें आज हम बात करेंगे राजस्थान के प्रमुख क्रांतिकारियों की, उनसे संबंधित जितने भी सवाल बनेंगे फैक्ट के साथ में उनका संकलन है इस वीडियो में। लगभग अपना पाठ्यक्रम पूर्ण होने की कगार पर है, कुछ वीडियो और बनेंगे अभी इस सीरीज़ के अंदर। तो आपको ये हमारी ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही है तो लाइक किया करें, शेयर किया करें और पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। प्रारंभ करते हैं राजस्थान के क्रांतिकारी। पहला सवाल है, कवि राजा बांकीदास थे जोधपुर नरेश मानसिंह के राजकवि, जोधपुर नरेश जसवंत सिंह के राजकवि, जयपुर नरेश मानसिंह के राजकवि या फिर बीकानेर नरेश राय सिंह के राजकवि। तो कौन थे? उत्तर होगा ए, जोधपुर नरेश थे मानसिंह, उनके ये राजकवि थे। वहीं वीर सतसई सूर्यमल मिश्रण की या मिश्रण की कृति है और कवि गिरवरदान ने आहुआ के युद्ध पर तीन छप्पे भी लिखे हैं। अगला देखिए, डूंगजी जवाहर जी का संबंध था सीकर, नागौर, जयपुर या फिर कोटा से। इनसे संबंधित कई बार सवाल पूछा जाता है, नया टॉपिक जुड़ा तो जरूर पूछा जाएगा कुछ ना कुछ। उत्तर होगा ए, सीकर से। डूंगजी को भैरू सिंह उनके साले ने धोखे से अंग्रेजों को क्या किया, पकड़वा दिया था। जवाहर जी ने लोटिया जाट व कर्णा मीणा के साथ मिलकर माफ़ कीजिएगा डूंगजी को छुड़ा ले आए ये फिर। और डूंगजी का जो निधन है जोधपुर में हुआ। वहीं 1838 में अंग्रेजों ने डूंगजी को पकड़कर आगरा में जो कैद कर लिया। लोठू जी निठारवाड़ का जन्म किस परिवार में हुआ? जाट, ब्राह्मण, विश्नोई, राजपूत। ये भी सीकर से संबंधित थे। उत्तर है ए, जाट परिवार में। इनका जन्म 1804 में रिंगस में हुआ और इन्होंने डूंगजी को छुड़वाने हेतु बनी योजना में ये शामिल थे कि डूंगजी के से किस प्रकार से छुड़वाना, उस योजना में ये भी सम्मिलित थे। साथियों, हमारे ये जो सवाल है बेशक प्रिंटेड नहीं है, पीपीटी नहीं बनी हुई है, लेकिन स्वनिर्मित है। लगभग इन सवालों को बनाने में पाँच महीने लगे और पांच रजिस्टर भरे गए हैं, स्वनिर्मित है। तो जैसे हैं रजिस्टर में वैसे ही फ़ोटो खींच के आपको उपलब्ध करवा रहे हैं, क्योंकि हम ये मानते हैं कि सर्वश्रेष्ठ आपको उपलब्ध करवाएं, तो आप इन पे यकीन कर सकते हैं। सामाजिक के अंदर साठ में से आपको फिफ्टी प्लस सवाल है जो यहाँ से आपको डायरेक्ट या फिर कहीं ना कहीं फैक्ट में आपको मिल जाएंगे। इनके अंदर अलग अलग पुस्तकों यानी कि गाइडों से प्लस जो मानक पुस्तकें हैं छः से दस वाली पुरानी एन सी जो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड वाली किताबें और अन्य जो किताबें जहाँ से जिस टॉपिक से जो जो सवाल बन सकते हैं वो तमाम संकलन किया गया। तो हमारी नज़र में बहुत श्रेष्ठ है, आपके लिए यकीनन उपयोगी साबित होगी अगर आप पूर्ण श्रद्धा के साथ इनको अपनाते हैं, विश्वास करते हैं। तो अगला सवाल है, अमरचंद बांठिया का संबंध आता है सीकर, नागौर, बीकानेर, भरतपुर। उत्तर हो जाएगा स, बीकानेर से। ये ग्वालियर में अपना व्यापार चलाते थे। राजस्थान के प्रथम व्यक्ति जिन्हें ब्रिटिश सत्ता ने क्या दी, फांसी दी थी, कौन? अमरचंद बांठिया। उन्होंने अपना जो पूरा धन है तात्या टोपे को देने का प्रस्ताव भी रखा था। अगला सवाल, विजय सिंह पथिक का बचपन का नाम था? राम सिंह, कान सिंह, धूप सिंह या फिर भूप सिंह। उत्तर हो जाएगा द भूप सिंह। यहाँ पर फैक्ट देखें हम इनके बारे में तो जन्म अठारह सौ बयासी में बुलंदशहर यूपी के गुठावली में हुआ। कर्मभूमि इनकी राजस्थान रही अपने यहाँ पर। संस्थापक वीर भारत सभा और राजस्थान सेवा संघ के। गहरा संबंध था इनका बिजोलिया आंदोलन से। समाचार पत्रों की बात करें तो राजस्थान केसरी, नवीन राजस्थान और तरुण राजस्थान इनसे संबंधित। अगला सवाल देखिए, वे क्रांतिकारी जिन्होंने जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना की तथा उसके तत्वावधान में वर्धमान विद्यालय, वर्धमान पुस्तकालय, वर्धमान कार्यालय जो चलाए। विजय सिंह पथिक, अर्जुन लाल सेठी, अमरचंद बांठिया, सागरमल गोपा। बताइए। उत्तर होगा अपना ब अर्जुन लाल सेठी साहब। फैक्ट देखिए, इन्होंने 1905 में जयपुर में जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना की। इनके ये सभी संस्थान क्रांतिकारी प्रशिक्षण से संबंधित हैं। सवाई माधो सिंह ने, यानी सवाई माधो सिंह सेकंड ने इन्हें राज्य का प्रधानमंत्री बनने की पेशकश की, किंतु इन्होंने ये <coughs> माफ़ कीजिएगा, इन्होंने ये कहते हुए मना कर दिया कि अर्जुन लाल नौकरी करेगा तो फिर अंग्रेज़ों को भारत से कौन निकालेगा, निकालेगा कौन फिर यहाँ से।
अगला सवाल देखिए, अर्जुन लाल सेठी द्वारा लिखित पुस्तकें हैं शूद्र मुक्ति, स्त्री मुक्ति, महेंद्र कुमार या फिर ये सभी। तो यहाँ पर ये सभी जो पुस्तकें हैं इन्हीं के द्वारा रचित है, द उत्तर होगा। इन्हीं के विद्यालय से जुड़े क्रांतिकारी थे जोरावर सिंह, प्रताप सिंह, माणिकचंद, मोतीचंद और विष्णुदत्त। अगला सवाल, केसरी सिंह बारहठ की कर्म भूमि थी देवपुरा, शाहपुरा रियासत, कोटा, नीमच, खेरवाड़ा। उत्तर हो जाएगा इनका ब, कर्म भूमि की बात है। जन्म देवपुरा में हुआ। इन्होंने चेतावनी चेतावनी रा चूंगटिया, ये कई बार पूछा गया है, तेरह सोरठे थे इसमें ये लिखे, जो महाराणा फतेह सिंह को 1903 के लॉर्ड कर्जन द्वारा आहूत दिल्ली दरबार में जाने से रोकने हेतु थे। ठीक है, वहीं ब्रिटिश सरकार के गुप्त रिपोर्टों में राजपूताने में विप्लव फैलाने के लिए केसरी सिंह बारहठ व अर्जुन लाल सेठी इनको क्या माना, जिम्मेदार माना। और 1910 में वीर भारत सभा की स्थापना की स्थापना इन्होंने विजय सिंह पथिक के साथ जो मिलकर की थी। कुंवर प्रताप सिंह बारहठ किसके पुत्र थे? जवाहर सिंह, केसरी सिंह, राम सिंह या फिर मोहन सिंह। उत्तर हो जाएगा अपना ब, केसरी सिंह। फैक्ट देख लीजिए आप। जन्म अठारह सौ तिरानवे शाहपुरा। इनको क्रांतिकारी मास्टर अमीरचंद से प्रेरणा मिली थी। ये रास बिहारी बोस का अनुसरण करते हुए क्रांतिकारी आंदोलन में मिले थे। इनको बनारस कांड के संदर्भ में गिरफ्तार किया गया। 1917 में आरोप लगाकर पाँच साल की सज़ा दे दी गई और बरेली जेल में इनको यातनाएं भी दी गई थी। बरेली जेल में प्रताप सिंह से राज उगलवाने के लिए ये किसने कहा कि तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत रोती है? चार्ल्स क्लीवलैंड ने, स्टीव स्टुअर्ट ने, मेरिसन ने या पैट्रिक लॉरेंस ने? तो किसने कहा था? उत्तर हो जाएगा अपना ए। ठीक है, ए उत्तर हो जाएगा यहाँ पर। फैक्ट में बात करें, जब ये कहा गया इनको तब प्रताप का उत्तर क्या था? लेकिन मैं सैकड़ों माताओं के रोने का कारण है जो नहीं बन सकता, ये जवाब दिया इन्होंने। अधिक यातनाओं के कारण 1918 में 22 वर्ष की आयु में शहीद हो गए और हाथ हाथ पकड़कर क्लीवलैंड को ये हाथ, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर हाथ जोड़कर क्लीवलैंड को ये कहना पड़ा कि आज तक मैंने प्रताप जैसा, प्रताप सिंह जैसा युवक है जो नहीं देखा।
अगला सवाल है, नागौर में चरखा संघ व खद्दर संघ की स्थापना किसने की? प्रताप सिंह, बालमुकुंद बिस्सा, सागरमल गोपा या फिर केसरी सिंह बारहठ। उत्तर हो जाएगा ब। ठीक है, फैक्ट देख लीजिए इनसे जुड़ा हुआ। राजस्थान के जतीन दास, ये इनका उपनाम है। ठीक है, 9 जून 1942 को जयनारायण व्यास के लीडरशिप में आंदोलन हुआ, इन्हें जेल जाना पड़ा। वहीं 19 जून को शहीद हो गए। इनमें से सागरमल गोपा की पुस्तक है आज़ादी के दीवाने, रघुनाथ सिंह का मुकदमा, जैसलमेर का गुंडा राज या फिर ये सभी। तो यहाँ पर उत्तर होगा सभी। ये सभी की सभी पुस्तकें हैं जो सागरमल गोपा की है। और 1946 को जेल में तेल छिड़क कर इनको जीवित है जो जला दिया गया था। अगला सवाल है, नाना भाई खाट का संबंध है, बताइए। रास्तापाल, नागदा, झालरापाटन या फिर पीलवा। उत्तर हो जाएगा ए, रास्तापाल डूंगरपुर से। इनका प्रण था कि जब तक मेरी जान में जान रहेगी तब तक मैं अपने गांव की पाठशाला जो बंद नहीं होने दूंगा। और अंग्रेज सैनिक 18 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ज़बरदस्ती बंद करवाने हेतु रास्तापाल पहुंचे थे और गोली लगने से नाना भाई खाट का क्या हो गया, निधन हो गया था। विद्यार्थी भवन झुंझुनू की स्थापना किसने की, बताइए विकल्पों में से। उत्तर हो जाएगा है सरदार हरलाल सिंह ने की थी। जन्म इनका हनुमानपुरा झुंझुनू में 1901 में हुआ। अशिक्षित थे। इनके सहयोगियों ने इन्हें सरदार की उपाधि दी थी। कप्तान दुर्गादास का संबंध आता है, बताइए कहाँ से आता है? नीम का थाना, नीम का बास नागौर से, नीम का थाना सीकर से, हनुमानपुरा झुंझुनू या फिर पीलवा डीडवाना से। उत्तर हो जाएगा ब, नीम का थाना सीकर। प्रारंभिक शिक्षा इनकी वर्धमान पाठशाला से हुई। इन्होंने राजस्थान सेवा संघ बिजोलिया में कार्य भी किया। 1930 में स्वाधीनता आंदोलन में शामिल हुए। इन्हें अजमेर जयपुर से प्रकाशित होने वाले दैनिक नवज्योति का संपादन भी इन्होंने किया था। बात करें जानकी देवी बजाज की तो जमनालाल बजाज की पत्नी रही हैं ये, और इनको 1944 में जयपुर प्रजामंडल की अध्यक्ष भी चुना गया था। अंजना देवी चौधरी का संबंध है नागौर, सीकर, बीकानेर या फिर जोधपुर से। बताइए साहब, अंजना देवी का संबंध। उत्तर हो जाएगा ब, सीकर से।
ये नाम रामनारायण चौधरी साहब की पत्नी थी ये। आगे देखिए आप, रतन शास्त्री किन की पत्नी थी? रामनारायण चौधरी, अर्जुनलाल सेठी, हीरालाल शास्त्री या फिर जमुनालाल बजाज। उत्तर हो जाएगा स। संबंध जयपुर से। इन्होंने जीवन कुटीर कार्यक्रम में पति हीरालाल शास्त्री का पूरा साथ दिया था और भारत छोड़ो आंदोलन में भी हिस्सा लिया इन्होंने। अगला सवाल है, बिजोलिया में 1931 में गिरफ्तार होने के बाद ये शब्द किनके थे कि जब तक किसानों पर अत्याचार बंद नहीं होंगे वे यहाँ आती रहेंगी? जानकी <coughs> माफ़ कीजिएगा, जानकी देवी बजाज, अंजना देवी, रतन शास्त्री या फिर रमा देवी। तो किनका कथन था ये? रमा देवी का। और इन्होंने 1930 और 1932 में सत्याग्रह व सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी भाग लिया था। बात कर लेते हैं कालीबाई की। यहाँ से भी कई बार सवाल पूछा गया है। तो नाना भाई खांट की शिष्या थी ये। गुरु को बचाने हेतु 20 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को शहीद हो गई और इनकी उम्र मात्र तेरह वर्ष थी। सवाल है, कटरातल सीकर में विशाल महिला सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? उन्नीस सौ चौंतीस में जो हुआ, ये सवाल कई बार पूछा गया है। जानकी देवी, अंजना देवी, रतन शास्त्री या फिर किशोरी देवी। उत्तर हो जाएगा द. ठीक है। और ये सरदार हरलाल सिंह की पत्नी थी। यह आंदोलन सीहोट के ठाकुर मान सिंह के विरोध में था। इसमें दस हज़ार महिलाओं ने क्या भाग लिया था। ठीक है। कल हम बात करेंगे राजस्थान के प्रमुख जो किसान आंदोलन है वहाँ से सवालों की। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करके अपनी राय भी ज़रूर दें। फिर मिलते हैं।